तो RL craft में मेरा पहला दिन बहुत सुहाना है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अपने नॉर्मल काम से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने सोचा कि वुड इकट्ठा कर ली जाए। तो सबसे पहले मैंने फिर वुड इकट्ठा की अपनी जितनी भी मेरे पेड़ पे थी, मतलब जो भी थी इस पे। तो उसके बाद मैंने सोचा कि थोड़ा एक्सप्लोरिंग पे जाया जाए। तो मैंने सोचा कि यहाँ से निकला जाए, पहली बात तो बहुत ज़्यादा ही पेड़ पौधे थे इधर। तो सबसे पहले फिर मैंने क्राफ्टिंग टेबल बनाई और अपने नॉर्मल टूल्स बनाने के बारे में थोड़ा सोचा। उसके बाद आगे थोड़ा मैं घूमा, देखा मैंने कि क्या क्या आसपास है और थोड़ा स्ट्रक्चर थोड़े अलग अलग अजीब अजीब से दिख रहे थे मुझको, और पानी इनविजिबल था वैसे, नहीं हम दिख रहा है, कोई बात नहीं। तो सबसे पहले फिर मैंने सोचा कि अपने स्टोन के टूल्स बना लेने चाहिए, तो मेरे पे अटैक होता है। ये पता नहीं क्या थी, वुल्फ, वुल्फ थी, नहीं वुल्फ नहीं कहते सिर्फ फॉक्स, फॉक्स थी। तो मुझे मालूम पड़ गया कि इधर खतरे से खाली नहीं। तो मैंने सबसे पहला अपना जो सिस्टम था कि वुड, वुड्स के, वुड के चीज़ें छोड़ के मुझे स्टोन के टूल्स जो है लेने थे। तो सबसे पहले फिर मैंने स्टोन्स के टूल्स अपने बनाए, नहीं तो मैं शुरुआत ही में चला जाता यहाँ पे। वैसे भी कीप इन्वेंट्री मैंने ऑन रखी है क्योंकि इसमें थोड़ी देर भी ज़िंदा रहना बहुत मुश्किल है। अभी तो स्पॉन नहीं हो रहे हैं, पर उसके बाद मैंने थोड़ा सोचा कि एक्सप्लोरिंग पे की जाए, लेकिन फिर मुझे मालूम पड़ा कि यहाँ पे वाटर बार अगर फिल नहीं होता आपका तो आपको इफ़ेक्ट्स मिलने लगते हैं और फिर डेथ हो जाएगी। और एक तो पहली बात कोई बात नहीं, जैसे कि हम देख सकते हैं वाटर बार मेरा कम है तो मुझे इफ़ेक्ट मिलना स्टार्ट हो गया था। फिर स्लोनेस का इफ़ेक्ट मिलता है, स्लोनेस के अलावा भी बहुत सारे इफ़ेक्ट मिलते हैं। तो मैंने सोचा कि अब मर ही जाते हैं। तो मरने के बाद फिर मैं दोबारा आया, फिर मैं <laughs> एक और बार मरा, जैसे कि आप देख सकते हैं। फिर मुझे एक जगह मिली यहाँ पे स्ट्रक्चर के पास में स्पॉन हुआ, जिसके अंदर आयन, आयन था बहुत सारा। तो मैंने सबसे पहले सोचा कि आयन निकाल लिया जाए, और सबसे अच्छी बात ये थी कि मैंने जितना भी आयन था इसके अंदर भर भर के आयन था, मैंने सब पूरा का पूरा निकाल लिया। तो मुझे मालूम पड़ा कि आयन की इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ सकती है, क्या क्योंकि इसमें जितने भी मॉब्स हैं वो डैमेज बहुत ज़्यादा देते हैं और उनको मारने पे मल्टीप्लाई भी हो जाते हैं कभी कभार, तो तो दिक्कत पड़ जाती मेरे लिए। इसलिए मैंने सोचा कि जितना भी आयन है अभी मैं सब पूरा का पूरा ही निकाल लूँ, बाद में देखा जाएगा। उसके बाद मैंने सोचा कि वुड की भी ज़रूरत पड़ सकती है क्योंकि मेरे पास अभी कोल आया नहीं था। तो मैंने सबसे पहले अपनी जो एक्स होती है, एक्स का इस्तेमाल करके सारी जितनी भी लकड़ी मुझे दिख रही थी ट्री पे, मैंने पूरी की पूरी निकाल ली। लेकिन उसके बाद ये एक और भाई आ गया, उसने अटैक कर दिया। इसके बाद मैंने सोचा कि आगे थोड़ा बढ़ा जाए, लेकिन फिर एक और बंदा आ गया, उसने मेरे को फिर से मार दिया। ओके एक मिनट, हाँ जैसे कि हम देख सकते हैं। और इसने मुझे बहुत तंग किया जब तक कि मैंने उसको मार नहीं दिया पूरी तरीके से। देख सकते हैं इसकी हेल्थ कितनी है जबकि मैं एक्स से मार रहा हूँ। उसके बाद मैं सोचा कि थोड़ा इधर उधर टहल के देखा जाए कि आसपास स्ट्रक्चर कैसे हैं आसपास। तो मैंने देखा कि यहाँ पे ये बहुत सारे अजीब अजीब तरह के मतलब जानवर थे, या फिर मैं कहूँ मॉब्स थे। मुझे कोल दिखता है तो इससे पहले मैं मरूँ, मैंने कोल जितना भी था सब पूरा निकालने की कोशिश की, लेकिन जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मुझे कुछ करने ही नहीं दे रहे थे। तो मैंने सोचा कि मैं पूरा अपना आयरन गियर पूरा बना के लाता हूँ, उसके बाद मैं जो है इनसे सब फाइट करूँगा।
उसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी ही माइनिंग की थी और जितने भी स्टोन्स थे स्टोन से मैंने फर्नेस बना के उसको मेल्टिंग पे लगा दिया था। उसके बाद मुझे इन लोगों ने बहुत ज़्यादा परेशान किया, ऊपर से इफ़ेक्ट वाटर वाले ने बहुत ज़्यादा ही दिमाग ख़राब कर दिया मेरा। उसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ट्राई किया पूरा आर्मर बनाने का और माइनिंग पे जाने का भी मैंने कोशिश की, लेकिन उधर कुछ नहीं मिला मेरे को। तो इन जितने भी आयन है मैं स्मेल्ट कर लेता हूँ सबसे पहले सारे और शील्ड बना लेता हूँ। अब ठीक है, अब थोड़ा लड़ने में आसानी हो जाएगी। कई बार मरने के बाद मुझे फिर वापस आना पड़ा यहाँ पे। उसके बाद मैंने सोचा कि जितना भी आयन है मैं उससे अपना आर्मर थोड़ा सा तो बना ही लूँगा। तो मैंने सबसे पहले चेस्ट प्लेट और एक हेलमेट नहीं, एक लेगिंग्स बना ली। उसके बाद मैंने उसको पहना, मुझे लगा कि डैमेज मुझे थोड़ा कम मिलेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। अटैक उनका वापस आता दो, दो हिट में वापस से जा रहा था। तो मैंने सोचा कि पूरा आर्मर बना ही लिया जाए। तो मैं माइनिंग पे चला गया सीधा के सीधा। उसके बाद मैंने क्राफ्टिंग टेबल हटाई क्योंकि मुझे ज़रूरत पड़ सकती थी आगे। देन थोड़ी सी माइनिंग करने के बाद मुझे थोड़ा सा और आयरन मिल गया। तो मैंने सबसे पहले सारे के सारे आयरन को निकाल लिया। प्लस नोटिफिकेशन ने मेरे को बहुत सारी दिक्कतें दी क्योंकि नोटिफिकेशन आई थी तो आप कुछ कर भी नहीं सकते थे, उनको ऑफ भी नहीं करा जा सकता था। तो सबसे पहले फिर मैंने क्या किया, सारा का सारा जितना भी आयरन था मैंने निकाल लिया। उसके बाद मैं वापस से ऊपर गया और ये वाटर वाटर वार में फिर से डाउन हो चुका है और मैं फिर से <laughs> मरने वाला हूँ क्योंकि मुझे अभी सैंड मिली नहीं है जिससे मैं बना सकूँ, और वैसे भी प्योर करना पड़ता है वाटर को पीने के लिए। तो सबसे पहले मैंने सोचा कि मैं फर्नेस उठा लूँ और उसमें थोड़ा सा आयरन पे निकाल लेता हूँ। तो आयरन मैंने जितना भी था मैंने पका लिया। उसके बाद जो है मैंने अपना पूरा का पूरा आर्मर और एक स्वॉर्ड बना ली ताकि मुझे ज़रूरत पड़े आगे तो मैं बच सकूँ थोड़ा सा। तो वैसे भी बचा नहीं जा सकता इसमें, मरना तो तय ही है इसमें। तो उसके बाद मैंने जितना भी आयरन था सब का सब यूज़ कर लिया। वैसे थोड़ा बच गया था मेरे पास, और ये इंगट हो जाए पहले, खाली मिल मैंने कोल वेस्ट कर दिया वो, बट कोई बात नहीं। तो सबसे पहले मैंने इसको यूज़ किया और फर्नेस में जितना भी था मैंने फर्नेस फर्नेस निकाला, क्राफ्टिंग टेबल निकाली अपनी पूरी की पूरी, और मैं चला गया आगे थोड़ा टहलने। तो जैसा कि मैं पहुंचा ही था, ये महोदय मुझे फिर मिल गए आगे आके। दो, दो, दो बंदों ने मेरे पे अटैक कर दिया, एक फॉक्स ने और एक, एक कोई था डेविल नाम का। तो डेविल ने मेरे पे अटैक किया और भाई इन दोनों ने बहुत परेशान किया मेरे को। इनसे काफ़ी देर की लड़ाई की मैंने। एक तो इनकी हेल्थ भी कम नहीं थी, बहुत ज़्यादा हेल्थ थी, फिर भी जैसे तैसे करके मैंने इनको मार दिया। एक को मारा, फिर वो दूसरा स्पॉन हो गया। <laughs> अब मैं क्या बताऊँ। और ये सबसे ज़्यादा हेल्थ तो मुझे लगता है इसी की है। अगर इसकी ऐसी हेल्थ है तो बॉस की कैसे हेल्थ होगी। ये लोग मुझे वैसे भी एक्सप्लोरिंग करने नहीं दे रहे थे। तो बहुत ज़्यादा लंबी फाइट के बाद मैंने इनमें से एक को मारा, फिर दूसरे को भी मारा, तो थोड़ा सा सुकून मिला। और मैंने सोचा कि कोल वोल ले लेते हैं थोड़ा, तो कोल मैंने थोड़ा सा निकाला इसमें से। और मैं बताना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आप लोगों को अगर डाउनलोड लिंक चाहिए तो मैं नीचे दे दूँगा। वैसे ये मोड मेरा नहीं है, मैंने Zoro से डाउनलोड किया था, वो भी बहुत अच्छी वीडियो बनाते हैं। आप लोग उनका भी चैनल नीचे सब्सक्राइब कर सकते हैं। वैसे मैं नीचे लिंक दे दूँगा उनकी वीडियो से, जैसे मैंने डाउनलोड किया था आप लोग भी डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप लोग चाहें तो।
तो मैंने सोचा कि मैं थोड़ा आगे बढ़, आगे टहल लेता हूँ थोड़ा। तो मुझे सैंड मिल गई, बहुत अच्छी बात थी। अब मैं कम से कम अपने लिए एक वाटर बॉटल से बना सकता हूँ। और ये नोटिफिकेशन फिर से आगे मेरा मूड ऑफ हो गया। उसके बाद मैंने थोड़ी एक्सप्लोरिंग की, थोड़ी सी देर के बाद मुझे मालूम पड़ा कि इसमें स्क्विड भी अटैक कर रही है, भाई साहब, मतलब स्क्विड भी अटैक करेगी। तो एक और फिर बंदा आ गया मेरे को अटैक करने। मैंने वो अपना स्पॉन पॉइंट सेट कर लिया था वैसे, इससे मैं थोड़ी देर लड़ा, उसके बाद जो है मैं फिर से सीधा चला गया। मरने के बाद मैं वापस से अपने पुरानी जगह पे स्पॉन हो गया, जहाँ पे मैंने अपना पुराना स्पॉन मतलब स्पॉन पॉइंट सेट कर लिया था। उसके बाद मैंने थोड़ा सोचा कि ये इस, इस पूरे विलेज को एक बार देख लिया जाए कि कहाँ क्या क्या है। और भाई साहब यहाँ पे एक तो छोटे ने बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब कर दिया ये वाले ने। और उसके बाद एक मिनट, हाँ अब ठीक है। तो मैंने सोचा कि फर्नेस में लगा देता हूँ, फर्नेस और बाकी जितनी भी चीज़ें थी वो सब मैंने सोचा कि लगा दिया जाए। उसके बाद मैंने सोचा कि थोड़ा टहला जाए। तो टहलते टहलते भाई कितनी बार मैं मरा हूँ क्या बताऊँ, मतलब सही बात इतनी बार मैं कभी नहीं मरा हूँ गेम में। और मुझ पर कई बार अटैक हुआ तो मैंने सोचा कि वाटर बॉटल जितनी भी है उसको पहले वो कर लिया जाए, मतलब प्योर वाटर कर लिया जाए। और एक तो सबसे बड़ी दिक्कत ये प्रॉब्लम पड़ रही थी कि ये लोग दरवाज़ा भी ओपन कर सकते थे, मतलब भाई दरवाज़ा ओपन करके कौन मारता है। उसके बाद मैंने सोचा कि देखा जाए कि इसमें कौन-कौन सी नई-नई रेसिपीज़ हैं। वैसे अभी तो नहीं दिखाया गया, बस सामान ही नहीं था। तो मैंने देखा कि क्या-क्या नई रेसिपीज़ हैं। तो मैंने देखा कि इसमें ये जो मैंने डेविल को मारा था उससे बोन मिलती है। तो जो बोन है, बोन से इसमें एक आर्मर बनता है। तो मैंने सोचा कि वो लगाया जाए। तो मैंने पहले एक आर्मर बनाया, मतलब हेलमेट बनाया। तो हेलमेट मैंने पहना और फिर मुझे बाद में मालूम पड़ा कि इससे स्पीड इफेक्ट भी मिलता है। और स्पीड इफेक्ट नहीं, मतलब नाइट विज़न मिलता है। तो मैंने पहले तो प्योर वाटर पिया और मेरा एफ पी एस पता नहीं क्यों ड्रॉप हो रहा था। और फिर धीरे धीरे करके मेरा गेम क्रैश हो गया लास्ट में। तो जब लास्ट में मेरा गेम क्रैश हो गया तो मैंने छोड़ दिया फिर गेम ही, क्योंकि इतने ये लोग मुझे कुछ करने नहीं दे रहे थे। कितनी बार ये लोग आते रहते आते रहते, मैंने इनको इतनी बार मारा, ये फिर वापस आ गए। और अब मेरा दिमाग बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगा था। तो मैंने सोचा कुछ नहीं तो इनको Ignore करके एक क्राफ्टिंग रेसिपी देखते हैं कि क्या है वो। तो मैंने क्राफ्टिंग रेसिपी बनाई और मैंने चेक किया कि ये देखने में तो अच्छा लग रहा है, वैसे क्या है ये ढूंढ मुझे सच्ची में नहीं मालूम था कि क्या था, लेकिन मैंने फिर भी कोशिश की देखने की क्या है। उसके बाद इन लोगों ने मुझे फिर से जीने नहीं दिया, क्योंकि जैसे ही मैं बाहर जाता ये लोग फिर आ जाते। मैंने चेस्ट प्लेट बना ली थी, हालांकि इसे डैमेज तो कम पड़ रहा था, लेकिन ये बहुत ज़्यादा स्पीड में आ रहे थे तो मैं इनको मार भी नहीं पा रहा था सही सही। ये तो आयरन की शॉर्ट का डैमेज भी बहुत कम होता है। तो अगर आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक ही देख ली होगी तो भाई सब्सक्राइब कर लेना, नीचे चैनल का वो यहाँ नीचे रेड बटन होगा उसको क्लिक कर दीजिएगा जल्दी से। इतनी बार अटैक होने के बाद भाई मैंने फिर सोचा कि हार ही मान ली जाए, क्योंकि मैं इतना <laughs> ज़्यादा नहीं कर सकता। और ये मेरा पहली बार था। अगर आप लोगों ने इस वीडियो पे सब्सक्राइब कर दिया तो मैं अपना बेस्ट दूंगा अगली बार जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा उस। तो भाई आज के लिए इतना ही, thanks for watching. मैं बस इतना ही कहना चाहता हूँ कि आप लोग सब्सक्राइब करना चाहें तो आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं, और बस यही, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा। मैं भी देखना चाहता हूँ कि मैं किस तरह की वीडियो बनाता हूँ, अगर आप लोगों को अच्छी लग रही हो तो। तो आज के लिए इतना ही, thanks for watching.